कोरोना वायरस महामारी के बीच Cyber Attack की संभावना को देखते हुए इंटरपोल ने पर्पल नोटिस जारी कर दिया है। उसके बाद जयपुर पुलिस कमिश्नर ने पर्सनल सरकारी और गैर सरकारी संगठनों में कम्प्यूटर पर होने वाले Cyber Attack से बचने के लिए निर्देश जारी किए हैं। पुलिस कमिश्नर आनंद श्रीवास्तव ने बताया कि वर्तमान में दुनिया भर में फिशिंग ईमेल के जरिए कोरोना वायरस नाम से हानिकारक फाइल भेजकर कंप्यूटर हैक और डाटा को इनक्रिप्ट कर फिरौती के माध्यम से ठगी की जा रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की ओर से आगाह किया गया है कि WHO की छवि का दुरुपयोग कर फिशिंग अटैक के जरिए यूजर नेम पासवर्ड मांगे जा रहे हैं और डेटा चुराया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑपरेटिंग सिस्टम और सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हमेशा अपडेट रहने चाहिए। कोई भी अनचाही ईमेल को ओपन नहीं करनी चाहिए। कंप्यूटर में हमेशा एक रीस्टोर फाइल बनाकर रखनी चाहिए, जिससे भविष्य में होने वाले किसी भी तरह के डाटा लॉस हो तो आप उसे दोबारा ले सकें। निर्देशिका में बताया गया कि पायरेटेड सॉफ्टवेयर के इस्तेमाल से बचना चाहिए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.